हेलो दोस्तों, ipl 2019 में ईडन गार्डन्स पर होगा कोलकाता और दिल्ली का match आज। indian premier league के 12वें सीजन के 26वें match में ईडन गार्डन्स पर आज कोलकाता नाइट राइडर्स का मुकाबला दिल्ली कैपिटल्स से होगा। टूर्नामेंट के 12 साल के इतिहास में दिल्ली की टीम इस मैदान पर कोलकाता को सिर्फ एक बार हरा पाई है। 2012 में उसने मेजबान टीम को 8 विकेट से हराया था। तब कोलकाता ने 9 विकेट पर सत्तानवे रन बनाए थे। दिल्ली ने 2 विकेट पर लक्ष्य हासिल कर लिया था। कैपिटल्स इस match में अपने सलाहकार सौरव गांगुली और उनके होम टाउन में जीत का तोहफा देना चाहेंगे। इस सीजन में दोनों टीमों के बीच पिछला match 30 मार्च को फिरोज शाह कोटला के स्टेडियम में खेला गया। तब दिल्ली ने कोलकाता को सुपर ओवर में हराया था और इस match में दिनेश कार्तिक की टीम उस हार का बदला लेने मैदान पर उतरेगी। इस सीजन में कोलकाता की टीम अंक तालिका में दूसरे नंबर पर है। उसके 6 match में 4 जीत के साथ 8 अंक है। वहीं दिल्ली की टीम भी 6 मैचों में 3 जीत के साथ छठे नंबर पर है। तो दोस्तों, आज का match कौन सी टीम जीतेगी, कोलकाता नाइट राइडर्स या दिल्ली कैपिटल्स? हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप, फेसबुक पर शेयर जरूर करें। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको मिल सके हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले। धन्यवाद।